जाता भक्त ब्रिंदबासी जाता भक्त ब्रिंदबासी अधिकारी देखे नाम बेछे दरो काशी जदी नाम किम बेभाई जदी नाम किम बेभाई आमार संगे चलो माहा जनेर काशे जाए तुमिकिम बेख्रिष्न नाम तुमिकिम बेख्रिष्न नाम दस्तुरी लोई वो आमे पुर्णा हावेकां खोडा निताई खोडा निताई खोडा निताई खोडा निताई बड़ो दयाल नित्यानन्द बड़ो दयाल नित्यानन्द बड़ो दयाल नित्यानन्द बड़ो दयाल नित्यानन्द शद्धा मात्र लय देना परमानन्द एक बार देखले चक्षे जाल गौर बोले नीताई देन सकाला संबाल गौर बोले नीताई देन सकाला संबाल देना शुद्धा क्रिष्णा शिक्षा जाती दाना विद्याबल ना करे अपेक्षा खोडा नीताई खोडा नीताई खोडा नीताई ग्रीहे थाको बने थाको ना थाके जनजाल ग्रीहे थाको बने थाको ना थाके जनजाल आर नाई को कलिर भाए आर नाई को कलिर भाए आचंडाले देना नाम नीताई खोडा नाई आचंडाले देना नाम नीताई खोडा नाई भक्ती बिनो ढाकी कोई भक्ती बिनो ढाकी कोई नीताई चराण बिनार नाही आश्राई नीताई चराण बिनार नाही आश्राई खोडा निताय खोडा निताय नित्यानंदराम जयो नित्यानंदराम प्रभुपाँ प्रभुपाँ, प्रभुपाँ जै प्रभुपाँ जैयो मिश्पौफाँद PARAMHANPSI prendre Palestine कचारियाश्टोतर्श श्रीश्रीमधिस डिवाइन ग्रेस अभयर चाहणदा विंद भक्ति विधानत स्वामि श्रील प्रभुपाध की जाए इस कौन फंटर आचारे बीटी फंटरर आचारे सेर दौुब्ड रोल वर्ल श्रीला प्रभुपाध की जाए जयों विश्रुप को फिनात् yamakund radhakunde go aheadbeiter ठीक वर्धन किजये रिइनार का पुर धाम की जए में खुग साकु निटनांद ठीप के नित्यांदप्रबु के कि निइपल गोरिवाद दैसे महाम होडसव की निटाइ गौर प्रेमांदे हरे करषी और खरे कृश्न होल कृश्ण All Glories, All Glories, All Glories, All Glories, Shri Gauranga, All Goswami Shri La Prabhupada. ए क्रिष्ण करुणा सिंदो दीन बंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते तप्त कांचन गवरांगी राधे व्रिंदा वनेश्वरी निश्भानु सुते देवी प्रणमा मिहरी प्रिये वांचा कल्पतरूभ्यस्च कृपासिंदू भ्ययेवच पतिता नाम पावनेभ्यो वैष्ण वेभ्यो नमो नमहा जया श्री कृष्ण चैतन्य प्रभुनित्यानंद श्री अद्वेत गदाधर श्रिवासादि गोर भक्त ब्रिंदा Hare Krishna Hare Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 नमाओं विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्टाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवानी प्रचारिने निरविसेश शुन्यवादी पास्चात्य देशतारिने नित्यानन्द नमस्तु भ्यं प्रेमनन्द प्रदायने कलोव कलमश जानवे पत ये नमहा नम महावदान्याय कृष्ण प्रेमा प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्या नामने गौरत विशे नमहा वंदे श्री कृष्णा चैतन्या नित्यानन्द सहो दितव गोड़ो दये पुष्पबंतव चित्रव शंदव तमोनु दव हरे कृष्णा यहाँ पे कुछ जगा है भक्त लोग अगर आगे आगे आसकते हैं तो आप तो लोग दर आसकते हैं नित्यानन्द रभु का सबसे मुख्य योगदान हमारे जीवन में क्या है कौन बता सकता है उनकी बहुत सारी देन है लेकिन विशेश कर सबसे बड़ी देन क्या है येस कृष्णा की मर्सी प्रदान करते हैं और स्पेसिफिक नाम हट प्रभुपात शक्ति प्रदान करते हैं आखरी कोई एक उत्तर स्पिरिचल मास्टर भक्ति ये सब सही उत्तर है अच्छा मेरा दूसरा प्रश्ण है चेतनी महाँ प्रभु ने हमको क्या दिया हरी नाम बरज प्रेम कृष्ण प्रेम किसरी चेतनी महाँ प्रभू महाँ प्रदान निया क्योंकि वो क्या प्रदान कर रहे है कृष्ण प्रेम विशेश कर उन्होंने हमें प्रदान के शुषी राधा और कृष्णा चैतने महाप्रभू से पहले यह जस्ट माध्वेंद्र पूरी से पहले कहले राधा और कृष्णा की भक्ति नहीं हुआ करते थी आपको 500-600 वर्ष पुराने से पूर्व और कोई राधा कृष्णा का मंदिर नहीं प्राप्त होगा ृष्णा अकेले हैं लक्षमी नारायन है अधिकाश उन्हें की पूजा नहीं ती तो चैतने महाप्रभू ने हमें राधा और कृष्ण श्री राधार भावे एबे गौरा अवतार हरे कृष्ट नाम गौरा करीला प्रचार कि चैतने महाप्रभु ने सुषी राधा और कृष्ट राधा और कृष्ट राधा और कृष्ट हमको प्रदान किये और नित्यान उन्हें क्या प्रदान किये स्री चैतने महाप्रभू हमको प्रदान किया कैसे क्योंकि चैतने महाप्रभू जब तक प्रकट लीला में थे उन्होंने लग भग लग अपने सब पार्षदों को मना किया था अपने अपने आइडेंटिटे को डिस्कलोस करने के लिए लेकिन उनके जाने के बाद में कि वह परम भगवान है सब भक्तों को पता था पता लगा उजागर हुआ और इसका विशेश विशेश जो कंट्रिबूशन है नित्यानन प्रभू का उन्होंने हमें चैतने महाप्रभू दिये कैसे आप देखिए चैतने महाप्रभू के विशेश में तीन मुख्य गरंथ हैं कौन-कौन से चैतने चरितामरित चैतने भागवत और चैतने मंगल ब्रिंदा वना रास कईला चैतने मंगल जहां रश्रमण नाशे सरोवा मंगल तो ऐसे तीन मुख्य गरंथ हैं और भी छे-सात और गरंथ हैं, मुरारी गुप्त के कर्चे हैं, चेतनी चंद्रोदे नाटक हैं, ऐसे नौदस बुक्स और हमको मिल जाएंगे, प्रामानिक पुस्तके हैं, मुरारी गुप्त के और अन्य भक्तों के हैं, लेकिन जो उनमें सबसे मुख्य पॉपुलर गरंथ माने जाते हैं, वो ही तीन, कविराज गोस्वामी का चैतनी चरतामृत, व्रिंदावंदाश ठाकूर का चैतन्य भागवत, और लोचंदाश ठाकूर का चैतन्य मंगल, और इनमें से भी जो ये दो मुख्य गरंथ माने जाते हैं, जो बहुत extensive हैं, चैतनी चरतामृत और चेतन्य भागवत दोनों में अंतर क्या है चेतन्य भागवत के अंदर भी तीन खंड है आधी खंड मध्य खंड शेश खंड चेतन्य चरतावृत तीन भाग है आधी लीला मध्य लीला अंत्य लीला लेकिन आधी लीला के अंदर चेतन्य चरतावृत में उनके तत्व को स् सन्यास्त्त का लीला कविराज गोश्वांई एकस्प्लेणं कर दिया और जी लीला उन्होंने अंत्यश्य लीला के अंदर चाहितन्य जो आधी खंड्य है उसमें महा Conservative के विवहाँ तक मतलब महाप्रभु का पूरा सिक्षारतन लिला जहां पर उन्होंने अपनी भगवत्ता या हरे कृष्ट संकीर्टन आरंव लिला से लेकर करके सन्यास तक और वध्य विल्रिंदाश ठाकूर को रेलाईज वाई गरंत बहुत बड़ा हो गया है तो बहुत ही संक्षेफ के अंदर उन्होंने क्या किया किया कि इसन ने भागवद किस्ने दिया था गया श्री नित्यानंद राफुने नित्यानंद प्रभु के वो आखरी डिसाइर थे नारायनी पुत्र श्री बिंधावन दास कि नारायनी नंदन नारायनी जोकि शुक्रिवाष्ठाकूर की भतीजी थी और चार वर्ष की दीडम आपना उतिष्ट दिया था और बोला नाराइनी आप हरे कृष्णा कीर्टन करो और चार वर्ष की वालिका बिल्कुल कृष्ण प्रेम में कृष्णा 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 ऐसे कह करके जो है रोने लगी हसने लगी और पूरे प्रेम के विक आप ग्रंथ लिखिए तो यह इत्यांतरवू की देन है कि हमारे पास चैतने महाप्रभू के विशे में ज्यान है या चैतने महाप्रभू हमारे पास है और कविराज गोस्वामी जो ग्रंथ लिखा वो कैसे लिखा गया क्योंकि जब महाप्रभू और बाद में स्वरुप दामदर गोस्वामी ये दोनों ने अपने नितिलिया में प्रविष्ट कर गए तो रगुनादास गोस्वामी जो कि जगनातपुरी में थे तो वो बहुत दुखी हुए उनके विरा में क्योंकि श्री महाप्रभू ने उनको गुंजमाला और गिराशिला इक दिये थे तो उनको समझ में आए कि अभी मैं गोवर्धन में जाता हूँ और गोवर्धन में जा करके वहाँ से छलांग लगा कि क्या करूँगा आत्मात्या, suicide कर लूँगा तो वहाँ गए तो रूप और सनातन गोस्वामी ने उनने मना किया इस बात से निशेत किया कि ऐसे आत्मत्या मत कीजिए निश्चित रूप से महाप्रभू से आपको बहुत विरा हो रहा है तो उनके डाइरीज के बारे में सारा एकसेस है आपको और आपने जगनातपुरी में लाईव उनकी सब लीला देखी है तो आप हमें क्या कीजिए उसका वरणन कीजिए तो प्रति दिन ब्रज में अलगला जगा विशेश के राधा कुंट के तट पर और रगुनादास गोस्वामी कई घंटे गौर कथा किया करते थे और सब गोस्वामी बैठ करके उस गौर कथा का श्रवन किया करते थे और उसमें एक ओडियन्स है कौन? कृष्णदास कवीराज. कवीराज का टाइटल ने पहले ही मिल चुका था एक पुस्तक लिखने कारण गोविंद लीलामरी तो ने पुस्तक लिखा था जिससे कराण वह पहले ही प्रसित थे कि ये बहुत प्रकांड पंडित हैं कवी हैं तो उनको सब ने आग गया दिन अब्वे वर्श की उम्री थी उनकी कि यहाँ चैतने महाप्रव के लीला को लिखी है जो आपने लेक्चर सबस्या इन पर तंगा हैं स्री भूब रगुनाथ पद य यार आश कि उनकी वंदना करते हैं मैं चैतने निच यहां प्रभू करके इस गरंथ को लेकर तो एक पहला जोंट्रिशन निच्छितन मृण्द प्रभू का हमारे जीवन के अंदर है कि उनने बंदा श्छाकूर अगवध हमको प्रदान किया गया दूसरा आप में से कितने भक लोग नवदीप अंडल गए हैं परिक्रमा किया है वह बहुत कम भक लोग ने नवदीप के अंदर नवदीप हैं जिसमें महाप्रभू उदिलो अरूना पूरव भागे द्विजमानी गोडा आमनी जागे भकत समुहालोईया साथे गेला नागर अब्राजे ताथई ताथई बाजलो खोल घना घना ताहे जाजेरो रोल प्रेमे ढला ढला सोनार अंग चरने नुपूर बाजे कि चेतने महाप्रभू नौदीप के अंदर थे जैसे क्रिश्न भगवान सुभा उठके वांसुरी बीजाते तो उनके सब दोस्ताते देवी गोचारण के लिए करते गूदीप के अंदर शिघॉरांग महाप्रभू द्विजमनी वो क्या किया करते थे सुभा सुआ साब भ द्वीप रितू द्वीप जन्हु द्वीप मोदा दुरूम द्वीप रुद्रद्वीप और अंतर्द्वीप जवात मसंवरपनचाग है तो यह नव द्वीप हैं आप जितने वक्त लोहीं कए कम सम्ने एक बार जीवाने परिकरमा लगाई ए नवदीप मंडल परिकरमा की य यह की थी जीव को स्वामी ने और इनके टूर गाइड कौन थे नित्यानन्द प्रफू उन्होंने इनको बताया देखिए यह सीमन्त दूइप यह माम गाच्छी यह है कौन सा जगा था भक्तिम साब कुन ने किया था जो एक राजा का था सुवर्ण सेन सुवर्ण विहार यह सुवर्ण विहार यह मध्यदीव जहां मध्यान के दौरान महाप्रभू संकिर्टन किया करते थे तो एक एक जगह उनको उन्होंने दिखाया दूसरी परिक्रमा कराई थी श्रीवास आचारी ने इशान ठाकुर को और जो नित्यानन्द करूप में हालांकि भक्ति विनोठ ठाकुर ने नवदीब धाम ऐसे देखा जाए तो सब रेवलिशन उन्होंने किया लेकिन जो प्रथम जो नवदीब धाम दिया हमें कि हमें पता है नाइन आइलेंड का है कहां पर क्या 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 लिला हुए थी यह सब कृपा है किसकी श सव्मी को वो जो है पूरे स्थलियां प्रकाषिद की थे उनको बताई थी इस प्रकार से तो ने कभी-कभी हमें लगत मHEN subscription किया है उद्यान भाइन किया महतपून योगणन है उन्हों नहmeं चयतनsein ने महा प्रभू दिये फोंच स्शा अ विशे में चर्चा करते, तो क्या है? मन में अलगए प्रकार का विकार आ सकता है जो शुद्ध्र नहीं है लेकिन महापरुगल्या में कैसकी संकीर्तञ लिला में कोई ऐसा प्राब्लम ही नहीं है रैट ने तो बहुत सेफ है अगर देखा जाए संकीर्तने बहुत तो यह जो है नित्यान प्रभू के हमारे दो महत्तपुन योगदान जो मैं अब तक स्टड़ी करके समझ पाया हूं ऐसे अने को योगदान है लेकिन विशेश करिए दो योगदान भविश्य की पीड़ी के लिए स्री चेतने महाप्रभू उनके विश्य में ग्रंथ और उनक के के भविश्य की पीडियों के लिए योगदान देखर के अपने सिश्यों से कारे कराए अब नॉर्मली हम सुनते हैं महाप्रभू क्या है बहुत पतीत पावन है परम दयालू है परम करुणा पहुदूई जनन निताई गवर चंद्र सब अवतार शार शार श्रमनी केवल अनन्द कंद्र बड़े दयालू है यह तो है ना चेतने महाप्रु पतीत पावन और नित्यांतरू क्या है तो महाप्रभून है अधमा पतीत जीवे द्वारे द्वारे गिया कि वो तो बिल्कुल जो सबसे पाप धूंड रहे हैं सबसे पाप अभी व्यक्ति कौन उसी को भ प्रकाशनंद सर्वस्वति रामानंद राया ऐसे बड़े बड़े रगुनादास गोष्वामी इत्यादी महाप्रोव के बड़े बड़े लीडर्स उनके सिश्य थे तो नित्यानंतरू देख रहे हैं कि यह सब पतितों का उधर कॉन करेगा जो बिल्कुली गॉन केसे हैं म मतलब वो यह देखते हैं कि क्लास में फेलियर्स कौन है वही मेरे स्टूडेंट होंगे जो सबसे फेल बिल्कुल जिसका जीरो नंबर भी आने का सब जो खाली यह लिखता है कि गाय हमारी माता है आगे कुछ नहीं आता है जो यह लिखता है पेपर के अंदर उसको नित्या बैसे पतितों को ढूंड ढूंड करके जो है उद्दार करते हैं अब महाप्रभु के विशे में देखा जाए तो मुझे कुछ लिलाएं पड़के बहुत संदे होता था कि महाप्रभु इतने महावदान ने आए हैं लेकिन इतने कड़क हैं वज्राद अपी कठोर हम जाओ और कह रहे हैं मरकट वहरागे छोड़ दो गिवप और क्रिजिनेस बातुल की तरह पागल की तरह आचन मत करो अंतरे निश्टा कर लोग भाहिया वहार उनको वापीस भेज दिया दामदर पंडित ने उनी के भले के लिए थोड़ा करेट क्या कर दिया नवदी भेज हो गए वहां बैठकर के दुख के कारण लेकिन महाप्रभू की लिला कौन समझ सकता है तो देखा जाता महाप्रभू कहां से पतित दावन हुए बड़े कठो रहे हैं एक नहीं अगर ऐसी लिलाओं के अंदर आपने पिछले कई वर्षों में हमने इन सारे कथाओं को वरण जानने आए हैं कि महाप्रभू किसी कर देते मान लीजे किसी कारण से तो नित्यान पुषन देदेते थे महाप्रभू के कठोड़ता तो सब से दिखाई पड़ती है प्रताव दुद्र के साथ में इतना महान भक्त राजा रामानांद रायन का गवर्नर और रामान अने बो जब जाओ तो मेरी सिफारिश लगाते रहें वहां पर कि महाबु मुझे विक्रपा कर दें लेकिन महाप्रभु तो सीधा बोल रहें निश्किंचन अस्य भगवन भजनों मुखस्या पारम परम जिगमिश्वर भवसागर अस्या संदर्शनाम विशहिनाम अथयो शिताम चाह हंत हंत विशभक्षणतो प्यसाधू वह कह रहें कि विशही वक्ति का संग करना एक साधू के लिए एक सन्यासी के लिए क्या है बैटर है उसे विश्पान कर लो ज्यादा अच्छा है और सब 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 पार्शदों को बोल दिया दुबारह इस विशहिए बात की तो क्या है जगनातपुरी छोड़ के चले जाओंगा सब थरतर काम तो देख क्या करें भाई कैसे बोलें महाप्रभू को तो इतने कठोर बचन के अंदर महाप्रभू ने पताया प्रुद्रगश्टा स्ट्रिक्ली उन्होंने एक्ट किया लेकिन सार्वा मट्टाचार ने बोला चिंत अच्रण कर रहे हैं ऐसा ही एक भक्त था कालकृष्ण दास जब महापु दक्षिन भारत को गए तो यह जो कालकृष्ण दास थे यह महाप्रभू के सेक्रेटरी बन करके गए ते साथ में गए थे क्योंकि महाप्रभू अपने किसी पार्ष्ट को लेके नहीं गए बंगाल से नवदी पाई था दंडा तोड़ दिया था यह नित्यानंद प्रभू ने एक दंड लेके चल रहे थे स्नान करने गए दख सपी एकारा का पजाए लूद भूख थे टाराणों मुझे क्या ऺफ्लिए तो जिसका दंड था उसी ने तोड़ दिया उनको समझ ने आया कि क्या कह रहे हैं वो ये कहने हैं कि मैं और चेतने महापरू अभिन्न है वो इस तथे को प्रकाशित कर रहे हैं महापर कि चेतने महापरू और मैं अभिन्न है और जिसने डंडा पकड़ा हुआ है किसने पकड़ा था चेतने महाप्रभु ने, उन्हों नहीं तोड़ा इसे, उन्हीं की इच्छा है और खोर्स कई रिज़न भी है, एक दंड गो तृन्ड में कर दिया माया वासान्यास कुलेंगे महाप्रभु तो तृन्ड बना दिया उसका, प्षैक भी दिया फेक्षंदास को नया भक्त ही आपकी बिक्षाटन करेगा। आप तो जब करते करते एक्स्टेसी में आजाओ कि तो वस्तर कौन समालेगा आपका और कमंडल कौन पकड़ेगा इत्यादी तो महापूर काल कृष्ट दास को ले गए अब ये काल कृष्ट दास जब गए दक्षिन महारत में एक जगा जाके क्या हुआ ये भट्ट आरिस्ति जो है गए महापर और उसको पकड़ करके ले किया शिखा पकड़ के महापरभू की ओ सौरी काल कृष्ट दास की महापरभू पकड़ कर ले किया और उन भट्टा हारियों ने इतना महापरभू पर आकर्मन किया अस्तर शास्तर से वही अस्तर शास्तर वापिस उनने को भट को बुलाते हैं और क्याते हैं प्रभु कहें वटता चार्य शुनह इहार चरित दक्षिन गिया छील इह आमार सहीत भट्ठथारि का छे-गला आमारे चाडिया भट्ठथारी है यह रानीलू उद्धारिया अबयामी इहांनी करिलांग विदाय जहां इच्छ जहां आमे सनीना और इसका चरितर देखिए वहाँ इसने मेरी संगती को छोड़ दिया इन भट्टा हरी स्त्रियों के लिए अब मेरी जिम्मेदार दी वापिस लेकर आना तो वापिस ले आया हूं लेकिन अब मैं इसको यहां से विदा कर रहा हूं यह जो चाहिए कर सकता है मैं इसके लिए ज लेकिन महाप्रभू ने कोई परवा नहीं की मिलकुल एतशुनी कृष्ण दास कांधी तेला गिला आपको बहुत कोई प्रातना कर रहा है महापू करना चाहिए महावदान ने आया है महापू बिलकुल इंडिफरेंट चले गए वहां से लेकिन कौन विचार करने लगा नि अब्यक्ति दक्षिन भारत के एक यात्रगा पता है उसे बाकित हमसा तो यह जगनातपुरी में थे बंगाल में था यह इससे तो बड़ा वैल्यूबल परसन नहीं है थोड़ा बहुत गलती कर दिया छोड़ो अधोश दर्शी प्रभू आमार नित्यानंद अनो दर को खबर नहीं थी और महापु की दक्षिन भाद के सब दिला उनको बता तो इस प्रकार काल कृष्ट दास को ने स्याम में लगा दिया है ना महापुर रिजट किया नित्यान पूने उसको कुछ भी नहीं किया फिर महाप्रभू के एक संगे हैं हमारे शड़ गोसवा में र क्रिकेट टीम लगा कीенभा तो लोग लगा रके इनको पकड़के लाने के लिए ये भागते देवागते पकड़के लिए आथे थे जैसे इनकी सालो एű हमार जमी्दार थे आइठलाग को एंके 12ऑ में के तो आप सोची है अभी गोल्ड का क्या भाव चल रहा है चाली साजार रुपे तोला अगर सोची एक तोले का एक सिक्का है तो क्या इंकम हंका पैकेश देखिए तो यह रगुनादास गोश्वामी और गोडधन मजूमदार हिरनेदा मजूमदार के एकलोते उसके वारिस कोई प् पागल हो गए तो फिर उन्हें क्या किया घर से भाग जाते थे तो एक दिन पता लगा कि महाप्रभु जो हैं शान्तिपूर के अंदर आए हैं और शान्तिपूर में आने के बाद में महाप्रभु ने उन्हें बोला कि भई आप घर जाओ यह सब पागलपन छोड़ो और अ पर मरकट वहरागे जोगत वहरागे फल्गु वहरागे अधिक और शुमशान वहरागे चार चीदे प्रभु पादम कर रहे हैं तो लगना तो इसने शिक्षा देते हैं फिर किया थोड़ी दिन वार अगुना दास गोस्त यह नित्यानंद प्रभु आते हैं कहां पानी कि देखिए का शुर को पासमें प्रणाम क्राणा यहां उनके सिर पर रख़ दिये और बोले तुम्हारा दंड क्या है जितने यह वाइश्टन में सबको क्या करना है तुमने चीड़ा दही खिलाना है प्रसाद फिश्ट और स्पॉंसर करना है आपने तो दनाड़ी रखती थे यह तो सब भक्तों के लिए खूब चीड़ा दही नोंने प्रसाद किया बड़ा स तसमने बुलाया उनको और बोला कि देखो भूट शीगर क्या होने वाला है जितने महाप्धुम को अक्सेप्ट करेंगे और तुम पर कृपा करने के लिए चेतने महाप्रभू को मैंने बुलाया था और वो यहाँ प्रकट हुए थे यहाँ समकिर्टन किया और ये चीड़ किसमें सब्सक्री करना और लॉए और महापुर तो मवाthe युद् erhöदाऊ केक्णि सौवामी और दोने ब讲 चुप전गं बोल दिया स्थिधा महापुर खुर्पा बिले तुम्हार केया है भाऊ buenoe बॉरब शुविकार करना है क्था कारेंटी नहीं दे रहा है तेकि नित्यानत्रों के पास दिया है वह अभूत पुर्व है तो उन्होंने बोला और तुम्हें क्या करेंगे इतना भविश्यवानी कर दिया जगनात्पूरे जाओगे महापूस्विकार करेंगे और सरूप दामदर गोस्वामी के सचीव के रूप में तुमको रख लेंगे वहाँ पर और इस तरह महापूके सरवस्रेश्ट विश्वस्द अंतरंग सेवकों में से बन जाओगे और चेतने महाप्रभू के चरण कमलों की शर्ण प्राप्त करोगे इस तरह आश्वस्द होकर अपने घ दक्षिना दिया कि अधिका शुट अश्रम के अंदर थे सवाइशनव थे उनको नोने को कि धनाड़ी परिवार के दिए अधियान प्रभू के लिए उने अधिक दस तुला सोना या इसा को च्रागापनित रखाखे गए और बोला कि मेरे जाने के बाद में आप सब भक्तों क को दीजिएगा तो इस प्रकार अधास गोस्वामी के अपर उसका माध्यम कौन है श्री नित्यानन्द प्रभू इसलिए चैतने महाप्रो किर्पा यदि हमें प्राप्त करनी हो इसलिए प्रभूपाद हमेशा कहा करते थे वी शुड गेट दा मर्सी ओफ नित्यानन्द प् इस प्रकार से नित्यान प्रभू के किर्पा जो है बहुत महत्वपूर्ण है अब ठीक है मित्यान बहुत पतीताओन है काल करश्दास के अपर किर्पा करती रगुनाजास गोस्वामी को थोड़ा एक फी स्पॉंसर के इतना बड़ा अशिर्वा दे दिया तो क्या कभी नि ओन के सब वाईश्ण Haut vertiak वर्ष कहां जाय करते ए जग नातुरी श्यतने महाप्रभू के उमिल्ज ने निवें के साथ रहने के लिए रथ्यात्रा इतम जासर उस्थ्भ देखने के लिए काहतिक के मैं चाहत अवरा श्यसी जाएव यजिसेन कोन करता धा हूए पुरा प्रेज भी वह करें सब को सारी टेंशन वह पाले हैं और उनके साथ क्या होता है तो यह शिवानत सेन बड़े महाप्रव के बहुत प्रिया थे तो एक बारी आतरा लेकर जा रहे थे कुत्ते ने जॉइन कर लिया उनके साथ है नो मुझी तब रेशेशिंग करते हैं तो सब्सक्राइब करते हैं तो वापिस आए तो उनके सेवक भूल गए कुत्ते को खोजने के लिए खोज खोज के साथ परिशान लेकिन कुत्ता मिला नहीं इंको बहुत शोब हुआ बीच में क्या नदी आई थी तो नाविक ने कुत्ते को गाना अलाउड आज कर लिखा अलाग नाव किया पूरा और उसको पूरी नाव का पैसा दिया बोले इसको नाव पार कराओ कुत्ये को अलागी मैंने सुना है कुत्ता अच्छा स्विमिंग कर रहा है जूपता नहीं कभी लेकिन फिर वेलाग एक नाव किया उसका इतना ध्यान रखा एक बड़े दुखी कि बारे सब करिला अगमन श्रिवानंद सेन आर आचार्य गोसाई नवद वी पे सब भक्ता हैला एक ठाई कुली नग्राम वासी यार यतखंड वासी एकत्र मिलीला सब नवद वी पे आसी इत्यानंद प्रभुर यद्यपी आग्यानाई तथा पीदे खीते चलें चैतन्या गोसाई क्या हो गया कि सब श्रीखंड वासी और ये खुली नग्रान के वासी शांतीपुर के वासी नवदीप के सब एकते दोकर जगनाद पूजाने दो तीन सो भक जाय करते थे और उन दिनों तो पैदली जाना पड़ता था तो कई दिन लगते थे और नित्यान प्रोग अपने तीनों भाइयों और अपनी पत्नी मालीनी के साथ और चंदर सेकर आचार्य ओन के साथ सब और श्रिवानन सेन भी आए उनकी पत्नी भी आए तीनों पुत्र भी आए रागाव पंडित वो अपने विशेश प्रसाद लें करकर अए अनेक अनेक भगत आय दो तीन सो थे सब भक्तों ने सबसे नवदी पाके शची माता कि आग्याली अनुमति लिप और फिर किर्तन करते जगिनात्पुरी के और रिवाना हुए तो शीवानन से सब जगा बढ़िया विवस्ता कर रहे थे और सारे रास्ते जानते दे वोडिसा के कैसे कैसे कब जाना है कहां रुकना है तो एक बारी क्या हुआ कि एक जो टॉल टेक्स वाला कहली जेकुल विला करके ये शौकी जो होती थी वो थोड़ा जाला चेकिंग करने लगा कि ये लोग कुछ धानले भाई तो नहीं कर रहे आगे निकल का शीवानंद सेंट पीछे रुक गए टैक्स वाक्स पूरा पे करने के लिए जाने के लिए तो शब गिया रही लाग राम भीतरव रिक्षतले शीवानंद बिना वासस्तान नहीं मिले नित्यानंद प्रभू भोके व्याकुल हईया शीवानंद गाली पड़े अब क्या हुआ सारी टोली तो पहुंच गी आगे गाउं के अंदर अब क्योंकि व्यवस्ता तो करी नहीं थी ज्यादा उस समय केवल शीवानंद सेंट जानते थे कहां क्या व्यवस्ता है किसको क्या रूम अलॉट करना है का प्रसाद सर्विंग करना है सब कुछ भई जान और व्याकूल उठेव बड़े सोचे भूख से बिलकुल परिशान हो गए और रहने के लिए निवास्तान नहीं मिला था अक्कमडेशन नहीं मिला प्रसाद नहीं मिला तो यात्रा में अगर प्रसाद और अक्मडेशन यह दो चीज नहीं मिले तो क्या होता है सब को अनुट यह देने लगे हैं के रहे हैं कि शीवान। सेनने मेरे लिए रहने की विवस्ता नहीं करी और मैं इतना भूका हो कि मर सकता हूं है झुल निकल जाएंगे और क्योंकि वो नहीं आया दो तक मैं क्या करताओं उने शाद देता हूं कि तीनों पुत्र मर जाएं आप स उत्रे शापध प्दीचें घौसाइवसान अपय कि गिए नित्यान्द जौन को को कि साथ पुत्रों को यह पूत्र शाद दे झाल के और मत भी ध्यों को. पर से क्या जवाब दियो नोंने अभी आप लोग मैनेज करते तो क्या होता है सब करें भी और सुने भी बहुत करो भी और गाली भी खाओ तो यह बढ़िया लेसर है एक कि भाई जो करेगा वही सुनेगा कम से कम वॉलेंटरी ओर्गनाइजेशन के अंदर जब आपको भक्ता जाए था वैसे करना चाहिए था यह ठीक नहीं वह ठीक नहीं हुआ ऐसे होना चाहिए था तो उसके लिए सब जो लोग भी किसी प्रकार की मैनेजरी पोडिशन लीड़ी पोडिशन पर हैं तैयार रही हमेशा एना गाली खाने के लिए और अभी आप बोल जाएंगा पहले बताते प्रोजी फिर हम सेवा नहीं करते शाहिद यह ना इसकौन का सिस्टम ही है पहले थोड़ा-थोड़ा कैरेट दीजिए बाद में असलियत आपको बताते जाएंगे कि देखे कृष्ण परेम पाने के लिए प्राइस प्राप्त करना पड़ेगा है कि नहीं तो वैशन कौन है लगे दृष्टी कोन की बात है वो तो डिटी मर्सीपुल है सेहन शीले कुछ कहते रही है लेकिन कै भक्त लोग जो है बहुत कृपालू है हमको बता देते हैं कि भाई ढंग से प्रसाद बनाओ नहीं नहीं धीटी सेहन कर लेते हैं लेकिन भक्त लोग हमारे शुद क्यानत्यों जो है अरे तुम क्यों व्यक्त रही हो जो असुद्धा प्राप्स हूई है मेरी वजह से उसके लिए हमारे तीनों को मरने दो तो परिशिवानन से नित्यानत्यों के पास गए प्रणाम किया उन्हें ठाकर के नित्वान देख एक छाति पे लाजट मारा को चि वाना कगे असटाइप प्रैसाद की और हएप क्योंडेशन की और शिवानंद से ने क्या किया उनके चरण कमल को पकड़ लिया और उनको अपने आभास्तान पे लेके गए और कमरा देने के बाद में कमड़ आरेंज करने के बार शिवानम सेन वोले उनको पहले संतुष्ट किया और फिर कह रहे हैं आजी मोरे भित्य करी अंगीकार कैला ये मना पर आद भित्यर योग्येफल दिला शास्ति छले क्रिपा कर एतो मार करूना त्री जगते तो मार चरित्र बुझे को न जना ब्रह कह रहे हैं आज मेरा जीवान सफल हो गया है क्योंकि आपने मुझे सेवक के रूप में स्विकार कर लिया है सेवक वागोसी को दंड देंगे आप कोई पराया होगा थोड़ी दंड देंगे अप पड़ोसी के बच्चे को थोड़ी माता पिता कुछ कहेंगे कुछ भी करें अपना बच्चा को दो थपड लगाएं गलती करेंगा तो क्योंकि अपना है तो ऐसी दोने बोला कि आज आपने मुझे स्विकार कर लिया है ठैंक यू वेरी मच और मेरे गलती के लिए उचित डंद दिया है आपने मुझे हे प्रभु आपके द्वारा दिया गया दंड आ सेंट लगाता है यह कैसा न्यासी गूस आ हूँ क्या कि चगनात्पुरी गया महाप्रभू के पास गया मुले प्रभू थोड़ा एक अजीब सा प्रश्चन है लेकिन फिर भी मेरे मन में संदे आप पर दूर कीजिए उस ब्रह्मन के संदे की वज़े से चेतने महाप्रभू ने पूरा एक अध्याई नित्यानंद प्रभू क कुझान में, लगा दिया, कि नित्यानंद प्रभू कौन है, यदी वो कि शराब खाने में भी जाते हैं, यदी वेश्यलय के अंदर भी जाते हैं, तो भी ब्रहमन नित्यानों प्रति पूरा विश्वात जागत हो उठाँ, तो वो कहतmore है कि Coke आपके चरणकबलो के धूल ब्रह्मा तक को प्रापि नहीं है फिर भी आपके चरण कमलों ने मेरे अधम शरीर का सपर्श किया है आज मेरा जन्म कर्म परिवार सभी सफल हो गया है आज मैंने धर्म अर्थ काम तदा अंतदा भगवान कृष्ण की भक्ति प्राप्त की है जब शिवानद से ने ये कहा तो तो नित्यानद ने ये सुना तो भड़े प्रसंद हो गए प्रेम से शिवानद सेन का अलिंगन किया और शिवानद सेन ने जो है अध्वेता चैसा वाइश्णों के विवस्ता की नित्यानद प्रभू का विप्रीत सुभावन के विशेष्टा है जब खुरुद्ध होकर कि प्रात प्रहार करते हैं तो वस्तुताव उसके हित में होता है अब हुआ क्या फिर उनने बोला कि आपके तीनों पुत्र नहीं मरेंगे लेकिन उनका जो भतीजा था शिवानद सेन का उसको बड़ा डाउट आगया इससे कैसे नित्यानद प्रभू ने उठा करके लात मार आप लेगा यह को तरीका है मेरे अंकल से टीट करने का इतनी सेवा करते हैं तो वह यात्रा को छोड़के आगे चला गया और महाप्रभू से जा करके मिला जब तो कुत्ता था फिर महापरों से संदे को दूर किया उसके हिर्दे को हलका किया और जो कुत्ता था वो भी सब पिछले साल पहुंचे देखा क्या महापरों से अपने हाथ से नारियल खिला रहे हैं और वह कुत्ता अगले दिन क्या है सब के सामने हरे कृष्णा करता रो रहा था सब के सामने शरी छोड़ दिया और चत्रुबू दूब धारन करके भगवान के धाम वापिस चला गया थ यह श्रीवा नंद सेन की कृपा थे उनके अपर तो मैं यह कथा इस देली कि देखिए लग सकता इंत्यान प्रू बड़े क्रोधित हैं लेकिन दो लक्षे हैं वो बता रहे हैं भक्तों के लिए त्रुनाद अपीस उनीचें तरोर अपीस हैश्टुना आमान इना माने देन किरगी कि कि अढ़े मdesha करेंगी तो लात पड़ेगी यो सेवानहीं करेगा उसे क्या मिलेगा इसे हात मिलेगा से जोव सच बताइए कौन सा सौधा है जुटी प्रशंसा या और माया की लाथ और भक्तों की लाथ जादा अची कौन सी है तो बैट रहे खा लें उसे हैं कि माया की लाथ का रहे हैं वक्तों की लाथ खा लें भक्तों की लाथ खा लें भक्तों की लाथ खाके भगोधाम चले जाए ज लेकिन महापतित पावन है जगाई मधा इत्यादी सबका अधार किया और ऐसे चांडालों का चांडालों का और सबसे महापतित शराबी लोगों का उनको पाजाकर नित्यांत रभू प्रचार किया करते थे और उनके हमेशा यही योजना रहते थी, सब को क्या दिया जाए? नहीं, भूल गया आप, मैं लेक्षर स्टार्टिंग में बताया था, स्री चैतन्य महाप्रभु का आश्रे उनका प्रदान किया जाए, क्योंकि केवल वही आश्रे प्रदान कर सकते हैं, चैतन्य महाप्रभु का, और उनके जो प्रामानिक प्रतिनी दी हैं, श्रीला प्रभुपाद, आप देखिए, प्रभुपाद जी ने विदेशों के अंदर, ऐसे बावरी के अंदर जा करके, अगर सोचिए, भारत के सब बड़े प्रकांड, ब्रामण, उनके सिश्य होते हैं, प्रभुपाद की महिमा होती क्या, होती, लेकिन बहुत कम होती, पहले सी उननत लोग थे, इनका क्या है, तो भगद बनगा इतनी बड़ी वात ने, वो विदेश में जा करके, वहाँ भी एजू करें नहीं, वो सब बावरी शिड़ के अंदर हिप्पी, हम केवल, चैतने महा प्रभु के भाव से, हम प्रचार करते हैं, तो क्या करते हैं, जो इंट्रेस्टिड लोग हो, उनको पकड़ो, नित्यानद प्रभु का भाव क्या था, जो सब बिल्कुल इंट्रेस्टिड ना हो, उसे किरपा प्रदान करो, लेकिने, क्योंकि उसके बहुत करुणा चाहिए, अदर, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, बहुत दया चाहिए, कैसे इन लोगों का उद्धार होगा, यह है नित्यानद प्रभु, इस नित्यानद प्रभु के विश्य के अंदर हमें उनके प्रार्थना करने चाहिए, हेनो निताई बिने भाई राधा कृष्ण न पाई ते नाई, तृड़करी धरो निताईर पाई, कि नित्यानद प्रभु के चरण कमले पकड़ने चाहिए, कैसे पकड़ेंगे, उनके चरण कमल कहा प्राप्त होंगे, अध्यात्मी गुरु उनके प्रतिनीदी है, शिलत रहुपाद उनके प्रतिनीदी है, जितना हम विश्वास के साथ उनके आग्या के पालन करेंगे, भक्तिवधान तात्परे को पढ़ेंगे, उतना हधिक क्रपा हमें प्राप्त होगा, तो आज की दिन नित्यान प्रभु का मभार प्रकट कर सकते हैं शी चेतने महाप्रभु ने प्रदान किये कि चेतने भागवद लिखवाया शी चेतामिद लिखवाया उसको हम पढ़ लें कम से कम है कि नहीं पढ़ करके महापरु नित्यान प्रभु को सबसे बड़ी भेंट होगी वो परसन्न होंगे कि जिस तोफ़े को देने के लिए में आया था हम सब ने उसे स्विकार किया है श्री नित्यानंद प्रभु की श्री नित्यानंद रदर्शी महा महा महोत्सव की नित्यान श्री नित्यान प्रभु पाद की नित्यान गौर प्रेम नंदे हरी हरी भाव अधे क्रिश्टा